तो और मेरे प्यारे भाइयों, कैसे आप सब लोग? तो गाइस अगर आप ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि पोको x3 Pro और iQOO Z6 में से कौन सा डिवाइस आपको परचेज़ करना चाहिए 2022 में, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है, क्योंकि इसमें हम बात करेंगे कि आपके लिए कौन सा डिवाइस परफेक्ट रहेगा आपके यूज़ के लिए, या फिर आप किस पर्पज़ से खरीदना चाहते हो इस डिवाइस को। तो इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप जान जाओगे कि आपके लिए कौन सा डिवाइस बेहतर। सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ें जो इन दोनों डिवाइस को इतना बेहतर और इतना कंपटीशन में एक दूसरे के सामने ला रही है। तो सबसे पहले बात तो ये दोनों बहुत ही बजट GAMING स्मार्टफोन है और इनका प्राइस बहुत ही ज़्यादा कम है as compare to other devices जो मतलब आपको मार्केट में देखने को मिल जाएंगे, जो मतलब इतनी अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं GAMING में। तो दोस्तों अब बात करते हैं इन दोनों डिवाइस की स्पेसिफिकेशन की। सबसे पहले बात करते हैं पोको x3 Pro की। तो पोको x3 Pro में आपको PROCESSOR जो है वो देखने को मिल जाएगा स्नैपड्रैगन का 860 और ये बहुत ही अच्छा PROCESSOR है GAMING के लिए। और इसके साथ आपको अगर CAMERA देखना है तो इसमें आपको 48 मेगापिक्सल का CAMERA मिल जाएगा। I think triple camera जो सपोर्ट करता है आपका पोको x3 Pro। और ये आपका शायद 240 हर्ट्ज़ का आपका टच रिस्पॉन्स रेशो भी सपोर्ट करता है। तो बहुत ही अच्छा है एज़ कंपेयर टू देखा जाए अदर डिवाइस के जो इस प्राइस सेगमेंट में आपको मिलते हैं देखने के लिए। तो अगर इसके बाद हम बात करें अगर iQOO की डिवाइस की, तो iQOO की डिवाइस में भी आपको 120 हर्ट्ज़ की DISPLAY देखने को मिल जाती है। उसके साथ साथ 240 हर्ट्ज़ का आपको टच रिस्पॉन्स रेशो भी देखने को मिल जाता है। और स्नैपड्रैगन का PROCESSOR 695 देखने को मिल जाता है। और लिक्विड कूलिंग इसमें आपको दी गई है, 5 लेयर लिक्विड कूलिंग जो कंपनी दावा करती है। और 5G smartphone है सबसे बड़ी बात। और पोको आपका 4G है अभी तक, तो 5G में तो कन्वर्ट नहीं होगा। सो गाइस ये तो बात हो गई इन दोनों डिवाइस की स्पेसिफिकेशन की। तो अब बात करते हैं कि इन दोनों डिवाइस में आपको परफॉर्मेंस कैसी देखने को मिलती है जब आप इनमें कोई भी गेम इंस्टॉल करते हो या फिर कोई गेम परफॉर्म करते हो। सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं पोको x3 Pro की। अगर आप पोको x3 Pro में कोई भी गेम खेलते हो तो उसमें आपको बिल्कुल भी लैग देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप इसमें कोई BGMI वगैरह भी इंस्टॉल करते हो, अगर आप प्ले करते हो तो आप इसमें इसके BATTERY का जो ऑप्टिमाइजेशन है बहुत ही बढ़िया है। तो आप 3 से 4 घंटे तक मतलब खेल सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। और इसके साथ अगर आपकी BATTERY कम हो जाती है तो आपको एक फास्ट चार्जर तो मिल ही रहा है इसके साथ। अगर इसके कंपेयर में iQOO के साथ किया जाए तो iQOO के अंदर आपको PROCESSOR जो है वो स्नैपड्रैगन का 695 मिलता है, तो वो PROCESSOR इतना ज़्यादा परफॉर्म नहीं कर पाता बढ़िया। तो और इसका BATTERY का जो ऑप्टिमाइजेशन है वो भी इतना अच्छा नहीं है। तो अगर आप इसमें कोई भी गेम परफॉर्म करते हो तो कम से कम 2 या 3 घंटे तक ये सपोर्ट करेगा। उसके बाद आपको चार्जिंग के लिए इसको ज़रूर लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं BGMI की ग्राफिक टेस्टिंग की कि आपको पोको में कौन-कौन सी ग्राफिक सेटिंग देखने को मिल जाएंगी। तो जब आप पोको में यूज़ करते हो तो आपको smooth balance, HD, HDR और अल्ट्रा HD तक के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। और आपको स्मूथ के साथ एक्सट्रीम और HDR के साथ भी एक्सट्रीम देखने को मिल जाता है, यानी कि ये full on 60 FPS support करेगा और कोई भी लैग आपको देखने को नहीं मिलेगा, चाहे आप इसको स्मूथ एक्सट्रीम पर खेलो या फिर HDR extreme पर खेलो। लेकिन अगर हम बात करें iQOO में, तो iQOO में आपको HDR तक के ऑप्शन देखने को मिलेंगे ग्राफिक में, और उसके साथ आपको स्मूथ के साथ अल्ट्रा तक की सेटिंग देखने को मिलेगी, यानी कि 40 FPS support करता है और आप इसमें 60 FPS नहीं खेल पाओगे।
सो गाइस अब बात करते हैं आपको इन दोनों डिवाइस में से कौन सा डिवाइस परचेज़ करना चाहिए। अगर आप GAMING पर्पज़ के लिए डिवाइस चाहते हो तो आपको पोको x3 pro का ही डिवाइस परचेज़ करना चाहिए। लेकिन अगर आप एक ऐसा डिवाइस चाहते हो जिसमें आपको अच्छी DISPLAY मिल जाए और नॉर्मल यूज़ के लिए चाहिए, तो अगर आपको 5G डिवाइस भी चाहिए कम मतलब रेट में या कम प्राइस में, तो आप ज़रूर iQOO का डिवाइस परचेज़ करें। लेकिन अगर आप GAMING पर्पज़ के लिए कोई भी डिवाइस चाहते हो तो आप ज़रूर पोको का ही x3 pro purchase करें। और गाइज़ अगर आपके मन में ये डाउट उठ रहा होगा कि दोनों की DISPLAY सेम है और दोनों में दो सेम आपको टच रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है, तो दोनों में आपको ग्राफिक सेटिंग सेम क्यों नहीं देखने को मिल रही है, तो इसमें आपके डिवाइस का PROCESSOR भी बहुत मेन रोल परफॉर्म करता है। क्योंकि अगर आपके डिवाइस का PROCESSOR इतना अच्छा नहीं होगा और उस पर आप हाई ग्राफिक्स की गेम रन करोगे तो आपको उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पाएगा डिवाइस। इसलिए जो कंपनीज़ होती हैं वो अपने डिवाइस के PROCESSOR के हिसाब से उनकी ग्राफिक सेटिंग सेट कर देती है ताकि आपको इन गेम कोई ज़्यादा लैग देखने को ना मिले और आपका डिवाइस ज़्यादा हीट ना हो। इसलिए आपको iQOO में पोको के कंपैरिजन में बहुत ही कम ग्राफिक्स देखने को मिलता है। तो गाइज़ अब आपका डाउट क्लियर हो चुका होगा और आप समझ चुके होंगे कि आपके लिए कौन सा डिवाइस ज़्यादा अच्छा है। तो मैंने आपको बता दिया कि अगर आपको GAMING पर्पज़ के लिए चाहिए तो पोको बिना किसी डाउट के आप परचेज़ कर सकते हो, लेकिन आपको एक अच्छा 5G कम प्राइस में फ़ोन चाहिए तो iQOO की ओर ज़रूर जाएँ।